यूपीएससी की तैयारी में science and technology, ecology environment की बहुत अहम भूमिका होती है और इन्हीं दोनों विषयों से अभ्यर्थी बचते भी हैं। उसका कारण ये होता है कि बहुत सारे विद्यार्थी, अधिकतर विद्यार्थियों का जो शैक्षणिक बैकग्राउंड होता है वो साइंस का या इसका नहीं होता है। इकोलॉजी इन्वायरमेंट तो एक नया सब्जेक्ट के रूप में धीरे धीरे उभरा है और विज्ञान और प्रौद्योगिकी भी सामान्य दर्जे के जो विद्यार्थी होते हैं, टेंथ क्लास तक जो एन पढ़ते हैं, तो बेसिक वहाँ पर केवल सामान्य विज्ञान, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी ही पढ़ाई जाती है। टेक्नोलॉजी से संबंधित चीज़ें जो होती हैं उनको नए तरीके से पढ़ना होता है। तो एक तो ये होता है कि एक नया सब्जेक्ट होता है, भारी भरकम शब्द होते हैं और उनको समझना और परीक्षा के अनुकूल एग्ज़ाम ओरिएंटेड पढ़ना, ये थोड़ा सा उनके लिए कठिन काम हो जाता है। और बाकी जो विषय होते हैं जैसे हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, इनका संबंध शुरू से ही रहा है, उसकी भाषा से, उसके शब्दों से, उसकी कुछ विशेष जो बेसिक जानकारी होती है वो शुरू से ही होती हैं। लेकिन अब जैसे कोई सैटेलाइट्स है, कैसे काम करता है, उसका क्या उद्देश्य होता है, कोई नया रॉकेट लॉन्च किया गया है, कोई नया सुपर कंप्यूटर बन गया है, कोई नई मेडिकल टेक्नोलॉजी आ गई है, तो उनके शब्दों को लेकर के और उनकी जो बेसिक टेक्नोलॉजी होती है, उनका जो बेसिक सिद्धांत होता है, उनको लेकर के बच्चों में एक भय व्याप्त रहता है, एक उनका डर रहता है। और डर होना स्वाभाविक है या उसको उस तरीके से न समझना भी स्वाभाविक है, क्योंकि उनसे उनका कोई लेना देना शुरू से नहीं रहा है। यहाँ पर सबसे अहम भूमिका हो जाती है शिक्षक की, उस टीचर की, उस मेंटोर की, जो उस सब्जेक्ट को वो लेने जा रहा है या उस सब्जेक्ट से संबंधित वो पढ़ाने जा रहा है। तो यहाँ पर विज्ञान प्रौद्योगिकी और इकोलॉजी एनवायरनमेंट में विद्यार्थी का मेहनत कम हो जाता है, फैकल्टी का मेहनत ज़्यादा हो जाता है। यहाँ पर यह देखना होता है कि विद्यार्थी को किस तरह से उसको समझाया जाए, किस तरह के उसको टॉपिक्स को बताया जाए जो टॉपिक एग्ज़ाम ओरिएंटेड हों और उसकी समझ में भी आ जाए। बहुत ज़्यादा इतिहास में जा कर के, बहुत ज़्यादा बेसिक, बहुत डिटेल में जा कर के टेक्नोलॉजी के शब्दों को उसको समझाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। वो एग्ज़ाम में पूछता भी नहीं है और उससे उसको बर्डन भी लगेगा। मेरा अपना मानना ये है कि विगत वर्ष में जो भी टेक्नोलॉजी संबंधित जो भी विकास हुए हैं, जो न्यू टेक्नोलॉजी आई हैं, जो इनोवेशंस हुए हैं, उनका सोशियो इकोनॉमिकल डेवलपमेंट पर क्या प्रभाव है, उसका वैश्विक स्तर पर क्या प्रभाव है, खास करके कृषि के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में और शिक्षा के क्षेत्र में, संचार के क्षेत्र में क्या वो योगदान दे रहा है, गरीबी हटाने के लिए, अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में कहीं से कोई उसका योगदान है या नहीं है। इन बिंदुओं पर हमको तकनीकी को पढ़ना चाहिए। या खगोल विज्ञान को ले लीजिए, क्योंकि अगर हम खगोल के बारे में, अगर हम यूनिवर्स यूनिवर्स के बारे में अगर हम जान पाएंगे तो हमको बहुत सारे ऐसे जो रहस्य हैं जो हम जान पाएंगे, जो मानव जीवन के लिए, मानव जीवन को बेहतर बनाने में भविष्य में काफ़ी हमारी सहायता करेंगे। तो उनकी हमको जानकारी सामान्य होनी चाहिए। तो इस तरह से हमको सिलेबस को आगे बढ़ाना है और इसको आगे हमको कंटिन्यू करना है।